Sir, heavy fluctuation समझ में नहीं आ रहा है।
What does the graph say?
Stocks are going up. Stocks are going.
Fourth October two thousand nineteen Thursday है, सुबह के आठ बजकर नौ मिनट हो रहा है। जैसे कि आज थर्सडे है, वीकली एक्सपायरी का दिन है nifty और बैंक nifty इंडेक्स का, और एक बड़ा इवेंट है, दो स्टेट इलेक्शंस के रिजल्ट का दिन है। हालांकि एग्जिट पोल के नतीजे कुछ और दिखा रहे, आज रियल क्या रिजल्ट होगा ये पता चलेगा। बारह बजे के बाद थोड़ा पिक्चर क्लियर होगा, तो काफ़ी वोलेटाइल मूव आज इंडेक्स में देखने को मिल सकता है। तो जो फ्रेशर्स है, न्यू कमर्स है stock market में, वो सिर्फ वेट एंड वॉच करे, वोलेटिलिटी का स्टडी करे, कैसे मूव करता है मार्केट वो देखे। मल्टीपल लेग के साथ ऑप्शन ट्रेडिंग करे, सिंगल लेग के साथ ट्रेडिंग करना काफ़ी रिस्की हो सकता है आज। तो आज क्या nifty के इंट्राडे लेवल्स हो सकते हैं इसको आइडेंटिफाई करेंगे, लेकिन उससे पहले कल के एनालिसिस का एक क्विकली रिव्यू करते हैं। ये एक पिक्चर है कल का, यानी twenty third October after market hours ये पिक्चर लिया हुआ है। अगर आपने हमारा कल का वीडियो देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो ऊपर या आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी। तो कल ब्रेकआउट लेवल हमारा बन रहा था eleven thousand six one zero और ब्रेकडाउन लेवल बन रहा था eleven thousand five seventy three. ये दस मिनट का nifty इंडेक्स का चार्ट है। जैसे ही nifty इंडेक्स ओपन हुआ टुवर्ड साउथ की तरफ ये मूव हुआ और हमारा ब्रेकडाउन लेवल यहाँ पर ब्रेक होते ही first target eleven thousand five fifty four ये एग्जैक्ट अचीव्ड हुआ और कल का लो भी एग्जैक्ट eleven thousand five fifty four था। यहाँ से ही सपोर्ट लेके ये बाउंस बैक हुआ और जैसे ही हमारा ब्रेकआउट लेवल ऊपर ब्रेक हुआ तो ये यहाँ पर हमारा first target eleven thousand six twenty five ये अचीव हुआ। काफ़ी देर यहाँ पर एक पॉज लिया और इसको भी ब्रेक करने के बाद eleven thousand six forty one ये सेकेंड टारगेट भी यहाँ पर अचीव्ड हुआ और एग्जैक्ट इसी लेवल के पास इसने कई बार इस लेवल को भी ब्रेक करने की कोशिश की, पेनेट्रेट हुआ और यहाँ पर ही एग्जैक्ट रेजिस्टेंस लेके फिर से टुवर्ड साउथ की तरफ मूव हुआ। तो काफ़ी एक्यूरेट लेवल कल भी कल साबित हुए और कल के एनालिसिस के अकॉर्डिंग अगर ट्रेड करते तो अराउंड थर्टी टू पॉइंट्स का यहाँ पर ट्रेड करने का मौका था और टेन लॉट्स के हिसाब से अगर ट्रेड करते तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का यहाँ पर प्रॉफिट बन सकता था। तो यह था कल के एनालिसिस का एक क्विकली रिव्यू। ग्लोबल मार्केट के हालात देख लेते हैं। कल अमेरिकी बाजार डाउ जोन्स, नास्डैक हरे निशान में बंद हुए, तेजी देखने को मिली और एशियाई मार्केट में फ्रांस मार्केट में थोड़ा सा दबाव देखने को मिला। हालांकि लंदन और जर्मन मार्केट में तेजी थी और एशियाई मार्केट आज हरे निशान के साथ ट्रेड कर रहे हैं। डाउ फ्यूचर की बात करें तो वहाँ पर भी हल्की सी बढ़त देखने को मिल रही है। एस जी एक्स nifty भी तैंतीस पॉइंट के बढ़त के साथ ट्रेड कर रहा है, तो थोड़ी सी पॉजिटिविटी देखने को मिल रही है ग्लोबल मार्केट्स में। चलते हैं nifty के चार्ट के ऊपर, वीकली चार्ट से शुरू करेंगे।
ये वीकली चार्ट, जैसे कि आप पिछले वीडियोस अगर फॉलो करते आ रहे तो यहाँ पर हमने पैटर्न देखा था, कप एंड हैंडल का पैटर्न। ये फिर से मैं ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ। ये कप का एरिया है, ये उसके हैंडल का एरिया है, लेकिन अभी भी इसके जो नेक लाइन का है ये ब्रेकआउट नहीं मिला है। हमने यहाँ पर फिबोनाची एक्सटेंशन लेवल को ड्रॉ किया था, इसका इकसठ पॉइंट आठ परसेंट का लेवल ऑलमोस्ट अचीव हुआ था। इसी के पास इसका ये जो नेक लाइन है ये भी एग्जैक्ट इसी के पास आ रहा है। तो इस नेक लाइन के ऊपर अगर कोई डिसीजिव मूव आता है तो ही हमें यहाँ से अपसाइड रैली देखने को मिल सकती है। आज फंडामेंटली एक ट्रिगर पॉइंट हो सकता है, अपसाइड होगा या डाउन साइड ये कहा नहीं जा सकता। ये नेक लाइन को ब्रेक करेगा तो ही यहाँ से हमें अपसाइड रैली देखने को मिल सकती है। ये टेक्निकल लेवल्स के अकॉर्डिंग हम यहाँ पर एनालिसिस कर रहे हैं। और अगर टूवर्ड साउथ की तरफ अगर ये मूव करता है, अगर ये साउथ की तरफ अगर मूव करता है तो हमने यहाँ पर डेली चार्ट में, ये है डेली चार्ट, यहाँ पर हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल को ड्रॉ किया था, ये ऐसे इस लो और इस हाई को पकड़ के, तो तेईस पॉइंट छह परसेंट का ये जो लेवल है ये कल इसने अचीव किया था। इस लेवल के नीचे नहीं गया, इस लेवल के नीचे अगर सस्टेन करेगा हाफ एन आवरली या आवरली चार्ट में तो हमें नेक्स्ट लेवल ग्यारह हज़ार चार सौ पचहत्तर के लेवल यहाँ पर nifty इंडेक्स में देखने को मिल सकते हैं। ये डेली चार्ट में कल ये दोजी कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हुआ है। दोजी यानी जहाँ पर ओपन होता है उसी के पास आके ये क्लोज होता है। तो दोजी कैंडलस्टिक आने के बाद हमने पास्ट में भी देखा है नेक्स्ट डे एक स्ट्रॉन्ग मूव आता है। ये आप देख सकते हैं, ये दोजी कैंडलस्टिक है, उसके नेक्स्ट डे एक स्ट्रॉन्ग मूव, ये दोजी कैंडलस्टिक है, उसके नेक्स्ट डे एक स्ट्रॉन्ग मूव, यहाँ पर एक दोजी कैंडलस्टिक बना था, नेक्स्ट डे एक स्ट्रॉन्ग मूव, फिर से एक बार दोजी कैंडलस्टिक, उसके नेक्स्ट डे एक स्ट्रॉन्ग मूव। तो आज ये जो दोजी बना है कल का, इसका हाई और लो ये ट्रिगर पॉइंट हो सकते हैं। इन दोनों, ये मतलब हाई और लो अगर कोई भी इनमें से एक अगर कंफर्टेबली ब्रेक करता है तो उस डायरेक्शन में हमें एक ज़बरदस्त ट्रेंड देखने को मिल सकता है। तो ये है डेली और वीकली चार्ट का एनालिसिस। आज इंट्राडे लेवल्स क्या हो सकते हैं ये आइडेंटिफाई करेंगे, लेकिन उससे पहले एक छोटा सा एनालिसिस है R S I versus price action के साथ। तो यहाँ पर अगर प्राइस एक्शन में देखें, लाइन चार्ट को कन्वर्ट करने के बाद यहाँ पर फ्लैट है, तो प्राइस एक्शन देखें तो यहाँ पर ये फ्लैट पैटर्न बन रहा था, जो हाई है यहाँ पर ये इसका नेक्स्ट हाई बना था और फिर ये साउथ की तरफ मूव हुआ था।
तभी आर एस आई में यहाँ पर लोअर हाइज क्रिएट हो रहे थे, ये लोअर हाइज यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं। और अभी प्राइस एक्शन में भी ये फ्लैट यहाँ पर डबल टॉप या ट्रिपल टॉप कहे इसे, ये बनने के बाद प्राइस एक्शन में भी हमें लोअर हाइज देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर हो सकता है एक प्रेशर देखने को मिले। ये एनालिसिस है R S I versus price action का। तो आज nifty में क्या इंट्राडे लेवल्स हो सकते हैं, क्लियरली है। कल दो जी बना था तो कल का हाई यानी ये जो आर वन का लेवल है इसी हाई के पास आ रहा है eleven thousand six fifty two, ये हमारा ब्रेकआउट लेवल होगा। और इसके ऊपर अगर ये सस्टेन करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम बाय पोजीशन बना सकते हैं और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा इलेवन थाउजेंड सिक्स सेवेंटी, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और सेकंड टारगेट होगा eleven thousand six ninety four. Eleven thousand seven hundred को हमने देखा है डेली चार्ट में, यहाँ पर ये डेली चार्ट तीन बार ये इसने इस लेवल से करेक्शन दिखाया, ये दूसरी बार और ये अभी इस वक्त तीसरी बार। तो इलेवन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के पास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, रेजिस्टेंस है। तो यहाँ पर अगर ये सिक्स फिफ्टी टू को ब्रेक करता है तो ही इंट्राडे के लिए हम बाय पोजीशन बना सकते हैं और फर्स्ट टारगेट eleven thousand six seventy का होगा और सेकंड टारगेट eleven thousand six ninety four का होगा। अगर टुवर्ड साउथ की तरफ मूव करता है तो कल का लो एग्जैक्ट ये एस वन के लेवल के पास आ रहा है, eleven thousand five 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 को अगर ब्रेक करता है ट्रिपल फाइव को, तो ये इंट्राडे के लिए हम शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं और तभी हमारा फर्स्ट टारगेट होगा eleven thousand five thirty three, ये हमारा फर्स्ट टारगेट होगा। और सेकंड टारगेट होगा ये जो ब्लू लाइन है फिफ्टी ई एम ए का, हो सकता है सपोर्ट का काम करे, तो इसके जस्ट नीचे यानी यहाँ पर eleven thousand five one nine ये हमारा सेकंड टारगेट होगा। तो ये nifty के लिए आज के लिए इंट्राडे लेवल्स काफ़ी इवेंट है, बड़ा इवेंट है आज के दिन। सो, अगर ये आपको एनालिसिस अच्छा लगा हो तो please hit the like button, share कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं आपके दोस्तों के साथ। इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you very much and happy trading.